Hey guys welcome back to our channel BCom wale। आज की वीडियो में हम business economics का सिलेबस डिस्कस करने वाले हैं सेमेस्टर टू। तो सबसे पहले हम यूनिट वन की बात करते हैं। यूनिट वन में आपके पास सिर्फ फोर चैप्टर्स हैं, जिसमें मेनली थ्योरीज हैं। सबसे पहला चैप्टर है वेजेस। इसमें आपने मीनिंग करना है, टाइप्स करना है, और जो दो थ्योरी है, मार्जिनल प्रोडक्टिविटी थ्योरी और मॉडर्न थ्योरी, दोनों ही इम्पॉर्टेंट हैं। वैसे एक चीज़ आप देख सकते हो कि अगर आपके मतलब अगर आप ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में एग्ज़ाम देने वाले हो तो आप ट्वेंटी ट्वेंटी टू का पेपर चेकआउट करो, जो ट्वेंटी टू में आया होगा ना वो ट्वेंटी थ्री में नहीं आएगा, मतलब मोस्टली ऐसा होता है। बाकी कई जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं वो आते भी हैं, जो हर साल ही रिपीट होते हैं, तो वो मैं आपको बताऊंगी भी, लेकिन थोड़ी मेहनत आपको खुद भी करनी पड़ेगी। आपका जो मेन क्वेश्चन पेपर डिसाइड होता है ना, वो लास्ट के टू थ्री ईयर्स पर डिसाइड होता है। तो अगर आप खुद भी थोड़ा अज्यूम करो, थोड़ा दिमाग लगाओ ना, आपको खुद पता लग जाएगा कि हाँ ये चैप्टर आएगा, इसमें से ये क्वेश्चन आएगा। बाकी मैं आपको बताऊंगी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो में। तो सेकंड चैप्टर है रेंट, इसमें भी मीनिंग, टाइप्स और जो थ्योरी है रिकार्डियन थ्योरी और मॉडर्न थ्योरी। इंटरेस्ट एक इंपॉर्टेंट तो चैप्टर मैं नहीं कहूँगी, लेकिन एक बड़ा चैप्टर है। आपकी यूनिट वन में तो है ही चार चैप्टर, तो चारों के चारों इम्पॉर्टेंट है। लेकिन अगर आप चाहो कि आपको छोड़ना है एक, एक चैप्टर तो आपको वैसे भी छोड़ना पड़ता है एग्ज़ाम में, है ना, तो मैं क्या बोलूँगी कि आप इंटरेस्ट छोड़ दो, बड़ा चैप्टर है, इसमें क्लासिकल भी है, न्यू क्लासिकल भी है, लिक्विडिटी प्रेफरेंस थ्योरी भी है, मीनिंग भी, टाइप्स भी, मतलब ये सबसे बड़ा चैप्टर है, आप छोड़ दो, कोई बात नहीं, एक चैप्टर तो हमें एग्ज़ाम में भी छोड़ना है। प्रॉफिट्स में सिर्फ nature, types, dynamic innovation, risk bearing और अनसर्टेनिटी। अब आप सोच रहे होगे कि ये तो उससे भी ज़्यादा है, लेकिन नहीं, अगर आप बुक्स में देखोगे, वैसे देखोगे, ये बहुत थोड़ी थोड़ी टाइम की थ्योरी है, इनमें ज़्यादा कुछ पढ़ने वाला नहीं है। लेकिन क्लासिकल वगैरह में तो आपको पता नहीं क्या क्या याद करना पड़ेगा। तो आई सजेस्ट इज़ कि आप वेजेस अच्छे से करो और प्रॉफिट अच्छे से करो। जब आपके दो चैप्टर्स हो जाए फिर आप रेंट पर जाना। बाकी अगर आप दो भी करके जाओगे तो आपके फिफ्टीन मार्क्स के तो वैसे भी चार क्वेश्चंस आते हैं, चार क्वेश्चंस चार चैप्टर, हर में से एक ही आता है। अगर आप फिफ्टीन मार्क्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो दो चैप्टर आप आराम से छोड़ सकते हो। आप देख लेना कोई फाइव मार्क्स का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वैसे तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता कुछ, मीनिंग टाइप्स इतना भी लिखोगे फाइव मार्क्स में वो उसमें भी नंबर आ जाते हैं।
अब जो आपकी यूनिट टू होती है ना, इसमें थोड़े ज़्यादा चैप्टर्स हैं, लेकिन हम इसको भी थोड़ा एडजस्ट आउट करते हैं। सबसे पहले तो सेल्स लॉ। सेल्स लॉ में सिर्फ मीनिंग और इम्प्लीकेशंस। क्लासिकल थ्योरी भी ऐसी है, कीनेसियन भी ऐसी है। ये तीन तो चैप्टर्स अलग हो गए। मैं लास्ट से बता देती हूँ एक बार। मल्टीप्लायर या फिफ्टीन में भी आता है, फाइव में भी आता है, तो मल्टीप्लायर तो आपको करना ही करना पड़ेगा। मल्टीप्लायर में एक तो इसका मीनिंग हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर हो जाएगा, लीकेजेस हो जाएगा, और बाकी एक और क्वेश्चन होता है जो आपका होता है बैकवर्ड और फॉरवर्ड मूवमेंट, या फिर आप कह सकते हो टाइप्स। तो मल्टीप्लायर चैप्टर आपको करना ही पड़ेगा। अगर आप सिर्फ मल्टीप्लायर करके जाते हो तो फिफ्टीन मार्क्स का इधर से आएगा ही आएगा, फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन। इन्वेस्टमेंट इतना नहीं आता फिफ्टीन में, कभी आ जाता है कभी नहीं आ जाता, तो फिफ्टीन में इन्वेस्टमेंट आप नहीं सोच सकते कि आएगा, लेकिन हाँ फाइव मार्क्स में ज़रूर आ सकता है। तो इसमें फैक्टर्स अफेक्टिंग इन्वेस्टमेंट एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। और कंजम्पशन फंक्शन भी एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसके अंदर साइकोलॉजिकल लॉ, उसकी इम्पोर्टेंस, उसके फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग कंजम्पशन फंक्शन, ये इंपॉर्टेंट है। इफेक्टिव डिमांड का क्वेश्चन जो है फाइव मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट है। कीनेसियन थ्योरी, क्लासिकल थ्योरी और सेल्स लॉ, अब इन तीनों में से सिर्फ एक रीडिंग भी दोगे ना तो भी चलेगा। बेसिकली तो आपको तीन चैप्टर्स अच्छे से प्रिपेयर करने हैं किसी भी यूनिट में से अगर आप कर रहे हो तो। ऊपर वाली यूनिट में से मैंने दो इसलिए बोले थे क्योंकि हमें पता है चार में से दो तो आएंगे ही आएंगे, बट इधर बहुत सारे हैं तो हम एक दो चैप्टर्स का कह सकते हैं कि वो आएंगे, बट बाकी का हम पूरा अज्यूम नहीं कर सकते। तो मल्टीप्लायर हमने कर लिया, कंजम्पशन फंक्शन कर लिया, और आप एक और चैप्टर पढ़ सकते हो। इन्वेस्टमेंट में बोल रही हूँ फाइव के लिए आएगा। अगर बाय चांस प्रीवियस ईयर में इन्वेस्टमेंट फिफ्टीन मार्क्स में आया है, फिर तो आप इन्वेस्टमेंट को पंद्रह के लिए करना भी मत, सोचना भी मत कि फिफ्टीन में आएगा। वैसे ही बाकी चैप्टर्स को भी अगर सेल्स लॉ फिफ्टीन का आया लास्ट ईयर तो आपका इस ईयर नहीं आएगा। क्लासिकल अगर फिफ्टीन मार्क्स का पिछले ईयर आया है तो इस बार नहीं आएगा। लेकिन हाँ, अगर कंजम्पशन फंक्शन है जो हमें दिख रहा है कि बड़ा चैप्टर है तो ये फिफ्टीन में आना बनता है। और मल्टीप्लायर तो सिलेबस मेरे ख्याल इकोनॉमिक्स का इतना ही है, ज़्यादा आपको इसमें दिक्कत होगी नहीं, सिंपल है, इजी है। इकोनॉमिक्स आपने शायद थोड़ी पहले भी किया होगा कंजम्पशन फंक्शन, बट एक बार पढ़ोगे तो भी इतना इजी है ना, समझ आ जाएगा आराम से। और सिलेबस थोड़ा है ना, तो जिसका थोड़ा सिलेबस होता है ना उसको पढ़ने का भी मन करता है कि हाँ यार थोड़ा सा तो है, पढ़ के मज़ा आएगा और ख़त्म हो जाएगा जल्दी। तो I hope इस बार आपका अच्छा रहे इकोनॉमिक्स का। बाकी कमेंट्स में बताना किसके कितने मार्क्स आए थे सेमेस्टर वन में, ताकि हम देखें कौन टॉपर बच्चे हमारे। आई आई होप आपको सब क्लियर हो गया होगा। अगर कोई डाउट्स हैं तो आप कमेंट कर सकते हो और पूछ सकते हो आपके डाउट्स। लाइक करो, सब्सक्राइब करो ताकि हमें भी थोड़ी मोटिवेशन मिले। Thank you.